aldehyde and ketone की इस क्लास में हम डिस्कस करेंगे बाकी बची हुई प्रॉपर्टीज। लास्ट क्लासेस में हमने डिस्कस किया न्यूक्लियोफिलिक एडिशन। न्यूक्लियोफिलिक एडिशन के बाद एक और रिएक्शन डिस्कस किया डिटेल के साथ, जिसे कहते थे हम एडिशन एलिमिनेशन रिएक्शन। बहुत सारे रिएक्शन जो बचते हैं अभी इसमें, जैसे रिडक्शन है, जैसे कि ऑक्सीडेशन है, जैसे कि नेम रिएक्शंस हैं, कुछ अल्डोल कंडेंसेशन है, जैसे कि कैनिज़ारो रिएक्शन, ये वन बाय वन करके हम डिस्कस करते हैं। तो अभी जो मैं पहले बता रहा हूं नंबर थ्री पर, वो है रिडक्शन रिएक्शन। रिडक्शन रिएक्शन क्या होता है? जब कभी किसी मॉलिक्यूल को हम हाइड्रोजन प्रोवाइड कर देते हैं, ये रिएक्शन कहलाता है रिडक्शन। इससे पहले भी हम इसको रिएक्शन को कर चुके हैं। ए पार्ट, दो टाइप के रिडक्शन हम पढ़ेंगे। ये रिएक्शन रिडक्शन जो है वो दो टाइप के हैं। रिडक्शन टू अल्कोहल, क्या बनेगा एल्डिहाइड या कीटोन से अल्कोहल। दूसरा है रिडक्शन टू एल्केन। अल्कोहल वाला <coughs> सॉरी अल्कोहल वाला रिएक्शन हमने डिस्कस किया है अल्कोहल वाले चैप्टर में बनाने में, फिर भी मैं इसको रिपीट कर रहा हूं, रिएक्शन आपको बता रहा हूं। Carbon double bond oxygen, aldehyde का लेकर R C double bond oxygen H, हम जब इसको रिएक्शन कर देते हैं एच टू के साथ, कहां से आएगा ये एच टू? हाइड्रोजन, डाईहाइड्रोजन से हमने इसको कैटलिस्ट की प्रेजेंस में किया, पैलेडियम या और कोई कैटलिस्ट यूज कर सकते हैं। एल्डिहाइड एडिशन होगा यहां, इस एडिशन को नाम देंगे कैटालिटिक एडिशन, क्योंकि कैटलिस्ट की प्रेजेंस में हुआ है।
और कीटोन अगर लेता हूं मैं, R C double bond oxygen R, इसको भी मैं सेम रिएक्शन H2 से कर सकता हूं in presence of palladium. Poison नहीं लेना, कैटलिस्ट पॉइजन नहीं लेना है, वो तो रोजनमुंड रिडक्शन था, उसमें हम सल्फर कैटलिस्ट पॉइजन यूज करते हैं। क्या मिलेंगे प्रोडक्ट? पहले वाला केस देखो, R C O pi bond टूटा, ये आर सी ऑक्सीजन में डबल बॉन्ड था, एक टूट गया, एक बचा रहा। ये दो हाइड्रोजन में से एक हाइड्रोजन कार्बन पर, एक हाइड्रोजन ऑक्सीजन पर कनेक्ट हो। R C H two O H, एक एच पहले एल्डिहाइड वाला, एक एच अब आया, तो प्राइमरी अल्कोहल मिला। एल्डिहाइड से नेसेसरीली प्राइमरी अल्कोहल मिलता है। कीटोन की बात आती है, जब हम कीटोन लेते हैं और कीटोन का रिडक्शन करते हैं, R C double bond oxygen में से एक पाई बॉन्ड टूट गया, एक वैलेंसी यहाँ फ्री, एक वैलेंसी यहाँ फ्री, ये H2 का एक हाइड्रोजन इधर ऐड किया, इधर ऐड किया, आर सी एच आर, जिस कार्बन पर दो अल्काइल ग्रुप हैं एंड एक OH है, उसे सेकेंडरी अल्कोहल कहते हैं। कैसे बनेगा सेकेंडरी अल्कोहल? कीटोन से बनेगा। कीटोन का रिडक्शन करके सेकेंडरी अल्कोहल बनेगा। एक ये मेथड हमने पढ़ा था। एक और मेथड बता देता हूं बी वाला रिएक्शन कराने से पहले, रिडक्शन वाला ही बताता हूं अभी, जिसमें हमने रिडक्शन टू अल्कोहल करना है। हमने aldehyde and ketone को NaBH4 के साथ रिएक्शन किया था। या तो हम रिएक्शन कर दें इसका NaBH4 के साथ, followed by reaction with water, या रिएक्शन कर दें LiAlH4 के साथ।
in presence of followed by reaction with acid या वाटर। H पॉजिटिव भी ले सकते हैं, वाटर भी ले सकते हैं। दोनों केसेस में प्राइमरी अल्कोहल ही प्रोडक्ट मिलेगा। बस इस बार जो H2 ना लेकर हमने लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड लिया या NaBH4 लिया, जो प्रोवाइड करेगा H negative, H negative. Product मिलेंगे यहाँ R C double bond oxygen में से एक पाई बॉन्ड टूट गया, ये H तो एल्डिहाइड का है, ये जो एक H आया ये H है लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड वाला H, ऑक्सीजन पर जो H आया ये H है वाटर वाला H, प्राइमरी अल्कोहल मिला। चाहे हम NaBH4 लेते हैं चाहे लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड लेते हैं, प्राइमरी अल्कोहल ही मिलेगा। Aldehyde will give primary alcohol, मैं ऐसे लिख सकता हूं एल्डिहाइड रिडक्शन, ये रिडक्शन चाहे H2 पैलेडियम से कर रहे हो, चाहे लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड से, चाहे NaBH4 से, प्राइमरी अल्कोहल में। कीटोन में भी यही रिएक्शन होना था अगर NaBH4 का रिएक्शन करते तो। कीटोन लिया हमने आर सी, जब हम रिडक्शन करते हैं NaBH4 से followed by treatment with water या लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड से और LiAlH4 followed by reaction with H positive और वाटर, नेसेसरीली सेकेंडरी अल्कोहल मिले। ये सेकेंडरी अल्कोहल कैसे मिला? आर सी ऑक्सीजन आर, ये पाई बॉन्ड टूटा, एक H तो आ गया यहां लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड या NaBH4 वाला, एंड वाटर वाला जो H है वो आ जाएगा इस ऑक्सीजन पर, जिसे हम सेकेंडरी अल्कोहल नाम देंगे। एक रिएक्शन किया अभी हमने, रिडक्शन टू अल्कोहल, दो टाइप के रिएजेंट H2 पैलेडियम या NaBH4 या lithium aluminium hydride. Primary alcohol बनाने के लिए एल्डिहाइड, सेकेंडरी अल्कोहल बनाने के लिए कीटोन का इस्तेमाल किया जाता है। ए पार्ट किया हमने अभी डिस्कस किया। बी पार्ट पर आते हैं इसके। जब हम बी पार्ट करते हैं तो ये कहलाता है हेडिंग रिडक्शन।
to alkane. अब अल्कोहल की जगह एल्केन बनेगा, ऑक्सीजन भी कम हो जाएगा इसका। ये मॉलिक्यूल जो गिवन था मुझे एल्डिहाइड या कीटोन गिवन था, स्पेसिफिक रिएजेंट होते हैं कुछ जो एल्केन बनाने का काम करते हैं एल्डिहाइड या कीटोन्स। नंबर वन क्या होता है? वो रिएजेंट होता है Z N H G followed by reaction with HCl। इसको कहते हैं एमलगमेटेड जिंक। ये कार्बन डबल बॉन्ड ऑक्सीजन को कन्वर्ट कर देता है CH2 में। Amalgamated zinc with HCl, R अपनी जगह, C अपनी जगह, H अपनी जगह। ऑक्सीजन हटेगा, एल्केन बनाना है तो एल्केन में तो ऑक्सीजन होता नहीं ना। दो हाइड्रोजन ये रिएजेंट देगा। क्या मिला? RCH3 एल्केन। इस रिएक्शन को कहा जाता है क्लेमेंसन रिडक्शन। क्लेमेंसन रिडक्शन का इस्तेमाल एल्डिहाइड या कीटोन को एल्केन में कन्वर्ट करने में किया जाता है। Reagent number one, reagent number two, हम इसकी जगह और रिएजेंट ले सकते हैं। क्या रिएजेंट है वो? हाइड्रोजीन followed by treatment with OH negative base acid medium का फर्क, हाइड्रोजीन सिर्फ हाइड्रोजीन होता तो सी डबल बॉन्ड एन आ जाता, लेकिन बेस है OH नेगेटिव है, क्या प्रोडक्ट मिलेगा? आर सी अपनी जगह, एच अपनी जगह, ऑक्सीजन हटकर दो एच, एल्केन मिला प्रोडक्ट। इस रिएक्शन को नाम देते हैं वोल्फ किश्नर, इसको नाम देंगे वोल्फ किश्नर रिडक्शन। अब अगर हम इस वोल्फ किश्नर रिडक्शन को कीटोन में एंड क्लेमेंसन रिडक्शन को कीटोन में अप्लाई करते हैं तो कुछ नहीं करना आपको, इस कार्बन डबल बॉन्ड ऑक्सीजन को कन्वर्ट करना है सी एच टू में। क्या रिएजेंट लेकर? Z N H G H C L, और एक और रिएजेंट ले सकते हैं हम, और वोल्फ किश्नर रिडक्शन, हाइड्रोजीन साथ में OH नेगेटिव।
ये रिएजेंट सेलेक्ट किए जाएँगे, चाहे ये कीटोन है चाहे ये अल्डिहाइड। और देखो एग्जाम्पल, जब हम C H three C double bond oxygen को रिएक्शन करते हैं H G Z N H C L से, नाम देंगे क्लेमेंसन रिडक्शन। प्रोडक्ट क्या लिखा जाएगा? इस सी डबल बॉन्ड ऑक्सीजन की जगह C H two, C H three, C अपनी जगह, सी एच थ्री अपनी जगह। रिड्यूसिंग एजेंट से दो एच आ गए, आंसर इज प्रोपेन। इस रिएक्शन का नाम है क्लेमेंसन रिडक्शन। अगर क्लेमेंसन रिडक्शन साइक्लो पेंटेनोन का किया जाए, क्लेमेंसन रिडक्शन के लिए रिड्यूसिंग एजेंट ऐड किया Z N H G H C L, Clemmensen reduction, क्या मिल जाना चाहिए प्रोडक्ट? यहाँ ऑक्सीजन हटकर hydrogen and hydrogen, answer is cyclopentane, cyclopentanone. चाहे हम इसका वुल्फ किश्नर रिडक्शन करें तो भी यही प्रोडक्ट मिलेगा ना। क्या Wolff Kishner reducing agent use करते हैं इसमें? हाइड्रोजीन, and NaOH, इसके साथ हीट करते हैं हम हाइड्राजीन एंड NaOH। सॉल्वेंट लेते हैं यहाँ ethylene glycol. Ethylene glycol is used as solvent. क्या आंसर मिलेगा इसमें भी? आंसर मिलेगा साइक्लोपेंटेन। इस पोजीशन पर H, इस पर H, यहां पर आ जाएगा H, यहां पर आ जाएगा H। तो चाहे हम वुल्फ किश्नर रिडक्शन करें, चाहे हम रिडक्शन करते हैं क्लेमेंसन रिडक्शन, आंसर चाहे कीटोन स्टार्टिंग मटेरियल लें, चाहे हम एल्डिहाइड स्टार्टिंग मटेरियल लें, एल्केन ही हमारा फाइनल आंसर होगा। ये एक रिएक्शन मैंने आपको बता दिया और एडिशन ये जो मैंने कराया उसी पर बेस्ड ये मैंने तीन क्वेश्चन लिखे हैं सामने। बेंजल्डिहाइड का रिएक्शन करना है NH2 NH2 NaOH, ethylene glycol इसमें सॉल्वेंट होता है, प्रोडक्ट का आईयूपीएसी नेम लिखना है, ब्यूटेनॉन से आईयूपीएसी नेम प्रोडक्ट का, तो मिथाइल हेक्सेन वनल या हेक्सेनल, इसका आईयूपीएसी नेम प्रोडक्ट का जब हम हाइड्रोजीन OH नेगेटिव, अल्कोहल क्या है, इथाइलिन ग्लाइकोल ही अल्कोहल है। एक क्लेमेंसन रिडक्शन है, एक वुल्फ किश्नर रिडक्शन है। जल्दी से आंसर लिख करके बताओ। दो टाइप के रिएक्शन यहाँ पर इस्तेमाल किए गए हैं। बेंजल्डिहाइड का अगर हम स्ट्रक्चर लिख दें तो benzene C double bond oxygen and H, ये रिएक्शन हाइड्राजीन अल्कलाइन मीडियम में OH नेगेटिव की प्रेजेंस में कार्बन डबल बॉन्ड ऑक्सीजन को CH2 में कन्वर्ट करता है। एक H पहले से है, benzene C double bond oxygen हट गया, H है, दो हाइड्रोजन आ गया ये रिएजेंट से। मैकेनिज्म अलग बात है बिल्कुल। बेंजीन CH3 Tollens है ये, कार्बन डबल बॉन्ड कार्बन से ये रिएजेंट रिएक्शन नहीं करता, do not react with C double bond से। बेंजीन में है ना तीन carbon double bond carbon. Butanone क्या है? Butanone CH3 One two three four butanone. क्या करेगा ये reagent? Carbon double bond oxygen को सी एच टू में कन्वर्ट कर देगा। क्या लिखूं answer? C H two C H three C, oxygen हटा, hydrogen hydrogen, butane, two methyl hexanal, C double bond oxygen H. ये है टू मिथाइल हेक्सेनल। भाई carbon number one, carbon number two पर methyl, three four five six. Wolff Kishner reduction का रिएजेंट दिया है, अल्कलाइन मीडियम में हाइड्रोजन, इथाइलिन ग्लाइकोल की जगह अल्कोहल लिख दिया, हीट किया, C double bond oxygen C H two में कन्वर्ट हो जाएगा, H C C H C H three C H two C H two C H two C H three. Oxygen की जगह दो हाइड्रोजन कनेक्ट हो, C H three C H C H three one two three four two methyl hexane. ये है आंसर। बहुत इंपॉर्टेंट रिएक्शन है Wolff Kishner reduction and Clemmensen reduction. तीसरा रिएक्शन बताया मैंने आपको ये। चौथे रिएक्शन पर आते हैं जो कि है टेस्ट, जो कि है oxidation. Reaction number four, test of aldehyde. या तो हेडिंग ये लिखो या एक और लिखो, distinction between aldehyde and ketones. Biomolecule पहले पढ़ लिया आपने, तो बायोमोलिक्यूल में थोड़ा सा आइडिया दिया था tollens reagent का, fehling solution. इनफैक्ट वही है ये जो हम दोबारा से पढ़ेंगे। क्या है test of aldehyde, distinction between aldehyde and ketone क्या है? दो टेस्ट हैं फोर में, जो पहला एक रिएक्शन है वो है tollens test. बड़े पुराने समय में लगभग 1850 के आसपास, 41 से लेके 1918 के बीच में एक साइंटिस्ट गुजरे हैं जिनका नाम टॉलेंस था। उन्होंने ये रिएजेंट इन्वेंट किया था एल्डिहाइड के डिटेक्शन के लिए, जिसे हम नाम देते हैं tollens reagent. पहला क्वेश्चन दिमाग में आना चाहिए, व्हाट इज tollens reagent? करता क्या है ये तो बाद की बात है, लेकिन होता क्या है पहले ये देखेंगे। tollens reagent होता है silver nitrate plus ammonium hydroxide. Ammoniacal silver nitrate भी कहते हैं हम इसे, क्या नाम दे सकते हैं? Ammoniacal silver nitrate. जब ये दोनों आपस में रिएक्शन करते हैं, AgNO3 NH4OH ammonium hydroxide, compound बनता है कॉम्प्लेक्स। ये कॉम्प्लेक्स है सिल्वर, कहां से आया? सिल्वर नाइट्रेट से, वन पॉजिटिव होगा। अमोनियम हाइड्रोक्साइड से वाटर अलग होके अमोनिया बने, अमोनिया पे कोई चार्ज नहीं होता, दो अमोनिया जुड़ते हैं किसी कारण से इसमें।
अगर हम अमोनिया दो लेते हैं तो जीरो चार्ज है, सिल्वर पर एक चार्ज है, ये चार्ज मैं यहाँ शो कर देता हूँ, कॉम्प्लेक्स आयन। ये एल्कलाइन मीडियम में है, इसे कहते हैं हम tollens reagent. इसको कॉम्प्लेक्स को बोला जाता है tollens reagent. कैसे कैसे हम रिप्रेजेंट कर सकते हैं tollens reagent को? कई तरह रिप्रेजेंट कर सकते हैं। एक तो ऐसे ही करेंगे, और कैसे कर सकते हैं Tollens reagent can be represented. एक तो यही है जो सामने लिखा है, सिल्वर NH3 twice positive या सिल्वर NH3 twice NO3 लगा दो बाहर, वन नेगेटिव वन पॉजिटिव, या silver NH3 twice positive OH negative लगा दो बाहर, या Ag positive plus NH4OH। कभी दे दिया तो आप उसे tollens reagent मानोगे, या कभी अगर ऐसे लिख के दे दिया silver positive ammonia OH negative, Tollens reagent मानोगे इसे। ये भी tollens reagent एक ही जैसे तो है, मतलब हमें किसी से कुछ लेना देना नहीं है, बस सिल्वर पॉजिटिव हमारे काम का है। कुछ हो ना हो, बस सिल्वर पॉजिटिव। ये होता है tollens reagent. क्या करता है ये मैं बता रहा हूं। Tollens reagent is mild.
oxidizing agent, it can oxidize aldehyde into carboxylic acid, but it cannot reduce ketone. It cannot oxidize, sorry, ketone. अब इसका टेस्ट कैसे होता है, ये क्या चीज, ये मैं RCHO plus silver ammonia 1 positive OH negative, tollens reagent, alkaline medium, easily oxidizable, mild oxidizing agent से ऑक्सीडाइज हो जाएँगे, क्या बन जाएगा? RCOH, बेसिक मीडियम में तो RCO नेगेटिव, प्लस क्या लिखोगे साथ में? ऑक्सीडाइज हुआ, ऑक्सीडेशन नंबर बढ़ा, कुछ रिड्यूस होगा, कौन रिड्यूस होगा? सिल्वर पॉजिटिव को अपना इलेक्ट्रॉन दे देगा, ये, ये बन जाएगा सिल्वर मेटल, ये प्रेसिपिटेट बन जाएँगे इसके, ये टेस्ट ट्यूब में नीचे चिपक जाएँगे यहां पर, सिल्वर मेटल चिपक गया तो बाहर से देखने पर चमकदार नजर आएगा, मिरर जैसा नजर आएगा। इसलिए हम इसे सिल्वर मिरर टेस्ट भी कहते हैं, also called silver mirror test. By product बने कुछ, ठीक है। जो मेन रिएक्शन है वो क्या हुआ? एल्डिहाइड को ऑक्सीडाइज किया कार्बोक्सिलिक एसिड के सॉल्ट में, सिल्वर पॉजिटिव रिड्यूस हुआ सिल्वर में। किसने रिड्यूस किया? एल्डिहाइड ने। एल्डिहाइड को किसने ऑक्सीडाइज किया? Tollens reagent. बाय प्रोडक्ट क्या मिले? अमोनिया एंड वाटर। बैलेंस करना पड़ेगा। ये है हमारा मेन रिएक्शन। कर ही लेते हैं बैलेंस, अगर आप इसे करते हैं तो आएगा चार अमोनिया लिखने पड़ेंगे, टू टू जार डबल हो गया, OH नेगेटिव तीन लिखो, एक आरसीओ नेगेटिव हो गया, दो सिल्वर, वाटर मॉलिक्यूल दो। ये हमारा ओवरऑल रिएक्शन रहेगा। अब सिल्वर मिरर जब बन जाता है तो एल्डिहाइड है, कीटोन ये टेस्ट नहीं देते, because oxidation of ketones is difficult. H नहीं होता ये वाला कीटोन में, ऑक्सीडेशन डिफिकल्ट है, और ये है माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, तो ये कुछ नहीं बिगाड़ पाता कीटोन का, कीटोन रिएक्शन देता ही नहीं। अगर कीटोन रिएक्शन नहीं देगा, ऑक्सीडाइज नहीं होगा, तो tollens reagent रिड्यूस नहीं होगा, सिल्वर नहीं बनेगा, सिल्वर मिरर नहीं बनेगा, नो रिएक्शन लिखना पड़ेगा। Oxidation of ketone is difficult, so reaction is not, silver mirror is not formed by.
ketones, ये आ जाएगा हमारा आंसर। बहुत सिंपल सी इजी सी बात है। कीटोन tollens test नहीं देते, aldehyde tollens test देते हैं। मीडियम एल्केलाइन यानी OH नेगेटिव ही रखना है, एसिडिक मीडियम में ये रिएक्शन नहीं होगा। मीडियम इज एल्केलाइन, क्यों? OH नेगेटिव ले रखा है, मीडियम में OH नेगेटिव है। tollens reagent कभी भी एसिडिक मीडियम में काम नहीं करता है। नाम ही हमने alkaline silver nitrate in presence of ammonia दिया है इसको। एक टेस्ट मैंने बता दिया, ये एल्डिहाइड ये टेस्ट पॉजिटिव देते हैं। कौन कौन से एल्डिहाइड ये टेस्ट पॉजिटिव देंगे? चाहे कोई भी एल्डिहाइड हो, formaldehyde, H C H O, R C H O, benzene C H O, C H two double bond C H, C double bond oxygen H, Tollens test positive, यानी सिल्वर मिरर बनेगा, पॉजिटिव टेस्ट, ये भी पॉजिटिव टेस्ट, ये भी पॉजिटिव टेस्ट, ये भी पॉजिटिव टेस्ट। कौन नहीं देगा test? Ketone, C H three, C double bond oxygen, C H three, Tollens test positive नहीं देगा। कौन नहीं देगा? कार्बोक्सिलिक एसिड नहीं देगा, और तो कोई भी कंपाउंड नहीं देगा। ध्यान देने की जो बात है, सिर्फ एक कार्बोक्सिलिक एसिड है दुनिया का जो tollens test पॉजिटिव देता है, और वो है formaldehyde, formic acid, H C double bond oxygen O H. ध्यान से देखने पर इसमें एल्डिहाइड ग्रुप मिल जाता है, एल्डिहाइड ग्रुप मिल गया तो इसमें फॉर्मेशन हो जाती है कार्बोक्सिलिक एसिड की इस साइड, ये तो इधर तो है ही, एच टू सी ओ थ्री बन जाता।
यहां हमें लिखना चाहिए टेस्ट पॉजिटिव देगा। सिर्फ एक अकेला ये मॉलिक्यूल फॉर्मिक एसिड ऐसा है, सारे एसिड नहीं, ये एसिड नहीं देता है, नहीं देगा टेस्ट। इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट क्या हुआ? HCOOH will also give Tollens test, means it will form silver mirror with Tollens reagent. ये ऑक्सीडाइज हो जाएगा फॉर्मिक एसिड, क्या मिलेगा product? HCOOH in presence of Tollens reagent. T का मतलब टॉलेंस, आर का मतलब रिएजेंट, वही जो अभी लिखा था, CO2 बन जाएगा। ये बना पहले H2CO3, ये डिकम्पोज होके CO2 plus water plus silver mirror तो बनेगा ही। हमें आंसर ऐसा कुछ लिखना चाहिए। एक बात हो गई है, मैंने दो टेस्टों में से एक टेस्ट आपको बता दिया, चाहे फॉर्मेल्डिहाइड है, चाहे एल्डिहाइड है, बेंजल्डिहाइड है, अनसेचुरेटेड एल्डिहाइड है, एंड यूनिक एक compound formic acid will give Tollens test, बाकी नहीं देंगे। बहुत इंपॉर्टेंट है आने वाला क्वेश्चन। दूसरे पर आते हैं reagent. Reagent number 2, Fehling solution test और fehling test, दो चीजें हैं ये, fehling solution test लिखा हो या fehling reagent लिखा हो या fehling test लिखा हो, एक ही बात को अलग-अलग तरीके से बोला जाता है। पहला क्वेश्चन आता है हमारे सामने, जैसे कि tollens reagent क्या होता है, ऐसे ही fehling reagent क्या होता है, टेस्ट तो बाद में देखेंगे। What is Fehling's reagent?
क्या चीज है ये, ये बतानी है, ये सोचना है। fehling reagent दो सॉल्यूशन से मिलकर के बना होता है। fehling reagent एक होता है fehling reagent ए, दूसरा होता है fehling reagent बी, या सॉल्यूशन भी कह सकते हो। तो मैं इसको कह रहा हूं fehling solution नहीं, fehling solution ए, दूसरा है fehling solution बी। दो चीजें हैं ये, क्या-क्या होती हैं ये, ये मैं बता रहा हूं। Fehling solution simply copper sulphate का एक्वस सॉल्यूशन है, CuSO4। Copper sulphate का एक्वस सॉल्यूशन मतलब वाटर में डिसॉल्व कर रखा है इसको। जो दूसरा सॉल्यूशन होता है, मतलब एक टेस्ट ट्यूब में हमने कॉपर सल्फेट ले लिया, इसे नाम दे दिया fehling solution है। दूसरी टेस्ट ट्यूब में हमने एल्कलाइन मतलब NaOH साथ में इसमें मिक्स कर दिया alkaline solution of tartaric acid. इसके स्ट्रक्चर से मतलब नहीं है, लेकिन अगर कभी किसी को कंफ्यूजन है तो COH, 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 ये टार्टरिक एसिड होता है। दो OH हैं इसमें, दो COH। और एल्कलाइन भी ऐसा होता है ये कि हम इसमें दो एसिड ग्रुप है ना, तो एक तरफ सोडियम रिप्लेस करते हैं, एक तरफ पोटेशियम रिप्लेस करते हैं, यानी दो अलग-अलग इसको बेस के साथ रिएक्शन करते हैं। तो मैं यहाँ ऊपर वाले पे लिखता हूँ सी ओ ओ एन ए, C H O H, C H O H, दूसरा सी ओ ओ के यानी पोटेशियम सोडियम टार्ट्रेट। जब इन दोनों को मिक्स करते हैं हम के ओ एच को, एन ए ओ एच को एंड टार्ट्रिक एसिड को, तो क्या बनता है? सोडियम पोटेशियम टार्ट्रेट। जैसे एसिटिक एसिड का सॉल्ट एसिटेट, जैसे फॉर्मिक एसिड का सॉल्ट फॉर्मेट, जैसे ऑक्सैलिक एसिड का सॉल्ट ऑक्सलेट, ऐसे टार्ट्रिक एसिड का टार्ट्रेट। अब क्योंकि एक तरफ सोडियम एक तरफ पोटेशियम है तो इसलिए सोडियम पोटेशियम टार्ट्रेट कहते हैं। ये सोल्यूशन अगर मैंने किसी टेस्ट ट्यूब में ले लिया तो इसे fehling solution बी कहते हैं। fehling solution ए अलग, fehling solution बी अलग। जब हम इन दोनों को एक जगह टेस्ट ट्यूब में कर देते, अब ये रिएक्शन के लिए रेडी हो जाता। मिक्स करने के बाद हम इसको किसी एल्डिहाइड या कीटोन से रिएक्शन फिर करा देंगे। रिएक्शन क्या होगा वो मैं अभी आपको बता रहा हूं। अभी मैंने आपको बताया कि Fehling solution A and Fehling solution B क्या होता है। fehling solution बी को हम एक और नाम देते हैं, इसको हम रोशेले सॉल्ट भी बोलते हैं। कभी नाम अगर आ जाए, Fehling solution B is also called as Rochelle salt. Blue colour का ये सोल्यूशन होता है। ये तो हमने सारा कुछ fehling solution, अब इतना कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर हम लिखते नहीं है, सिंपल करके लिखते हैं fehling solution. लिखने का तरीका means representation of Fehling solution. Fehling solution is रिप्रेजेंटेड। होता तो यही है, tartaric acid plus NaOH, KOH plus copper sulphate plus water, लेकिन हम लिखते बड़ा सिंपल करके हैं इसे। या तो ऐसे लिखो CuSO4 OH नेगेटिव, या CuSO4 की जगह के साथ NaOH टार्टरिक एसिड, या क्या कर सकते हैं हम सिर्फ Cu2 पॉजिटिव लिखते हैं, 2 पॉजिटिव ध्यान रखना, OH नेगेटिव, ये सिंपलेस्ट फॉर्म है fehling solution की, मतलब ए एंड बी को मिला करके दोनों को ऐसे लिख दिया। ये रिप्रेजेंटेशन या तो ऐसे या ऐसे या ऐसे। अब आते हैं इस बात पर ये करता क्या है। Further Fehling solution is F S, मतलब Fehling solution is also mild, even milder than Tollens reagent. Fehling solution is also mild oxidizing agent. Aldehyde आसानी से ऑक्सीडाइज हो सकते हैं, fehling solution रिएक्शन करेगा। कीटोन fehling solution से रिएक्शन नहीं।
अगर fehling solution से रिएक्शन ये कर लेगा, fehling solution इसको ऑक्सीडाइज करेगा, ये fehling solution को रिड्यूस करेगा। Means R C double bond oxygen H will react with copper 2 positive plus OH negative. Blue होता है कलर में, it is blue coloured. Alkaline medium में ये कन्वर्ट कर देता है आर सी ओ ओ नेगेटिव में, ऑक्सीडाइज हो गया, इंक्रीज हो गई ऑक्सीडेशन नंबर, प्लस वन से प्लस टू ऑक्सीडेशन नंबर हो गई। देखते रहना रिडॉक्स वाला पार्ट। ऑक्सीडाइज हो गया, किसने करा ऑक्सीडाइज? कॉपर टू पॉजिटिव। ये खुद रिड्यूस हो जाएगा, किसमें रिड्यूस हो जाएगा? सी you one positive में, सी यू टू ओ रेड होता है ये कलर में, साथ में बना वाटर। बैलेंस कर लो करना चाहो तो। सी यू टू ओ दो कॉपर यूज होते हैं, एच टू ओ हाइड्रोजन यहाँ दो अगर करते हो तो हमें <clears throat> five O H negative and three H two. In total अगर मैं चेक करता हूं तो सोल्यूशन का कलर ब्लू से रेड हो जाता है। Colour of Solution turn red from blue, means aldehyde है। इसका मतलब है एल्डिहाइड यहाँ पर मौजूद है। कीटोन होता तो ये रिएक्शन नहीं होता, कलर फिर हमें अलग कलर नहीं मिल पाता। ये रेड बोल दो या रेडिश ब्राउन भी लिखा होता है कई बार, प्रेसिपिटेट बन जाता। कौन कौन fehling solution test देगा, कौन नहीं देगा, ये मैं फर्दर आपको बता रहा हूं। H C double bond oxygen H, ये तो है aldehyde. Fehling solution test, Tollens test, ये भी देगा, ये भी देगा। आर सी एच ओ, ये भी, ये भी। Benzene C H O, important बात है। Fehling solution test, क्योंकि ये तो इवन माइल्डर है tollens reagent से भी, बेंजल्डिहाइड कम रिएक्टिव होते हैं क्योंकि जब ये डिलोकलाइज होते हैं तो पॉजिटिव चार्ज बेंजीन के पाई बॉन्ड से रेजोनेंस करके डिसअपियर हो जाता है। Fehling solution test benzaldehyde नहीं देता, बाकी सब एल्डिहाइड देते हैं। tollens test देगा बेंजल्डिहाइड। फॉर्मिक एसिड दोनों देते हैं reaction, H C O O H formaldehyde तो देता ही है, लेकिन अगर मैं फॉर्मिक एसिड करता हूं तो उसमें क्योंकि एल्डिहाइड ग्रुप प्रेजेंट है, एल्डिहाइड ग्रुप ये टेस्ट दे ही रहा है, ये भी टेस्ट मिलेगा, ये भी। Ketone R C double bond oxygen R, ना तो fehling solution मिलेगा टेस्ट पॉजिटिव, ना tollens test पॉजिटिव। तो हम क्या बोल सकते हैं, जब हम रिएक्शन करते हैं tollens reagent तो सिल्वर मिरर बनता है, fehling solution से रिएक्शन कराने पर रेड प्रेसिपिटेट मिल जाते हैं, रेडिश ब्राउन प्रेसिपिटेट मिल जाते हैं।
ठीक हो गई बात? क्वेश्चंस दूंगा अभी करने के लिए कुछ। देखो एक बार ये क्वेश्चन लिखा है सामने, what are the uses of Fehling solution.
Excuse me, sir.
हम एल्डिहाइड को एंड कीटोन को डिस्टिंक्ट करने में इस्तेमाल कर सकते हैं इसको। एक तो डिफरेंस ये पता करने में इस्तेमाल किया जाता है, जैसे एल्डिहाइड है आपके पास C double bond oxygen H, short में लिख रहा हूं मैं, fehling solution एफ एस लिख दिया मैंने, आपको पूरा लिखना है, copper two positive plus O H negative. कैसा होता है ये? ब्लू कलर का होता है। ब्लू सोल्यूशन ऐड किया मैंने, एल्डिहाइड था, आर सी एच ओ था, उसमें ब्लू सोल्यूशन ऐड किया, किस चीज का? Copper sulphate plus O H negative, tartaric acid, K O H, N A O H. अगर वो रेड हो गया, रेड सोल्यूशन बन गया, एल्डिहाइड है अदर देन बेंजल्डिहाइड, क्योंकि बेंजल्डिहाइड भी ये टेस्ट नहीं देता। Aldehyde other than benzaldehyde. Ketone से करेंगे reaction, R C double bond oxygen R, ketone को रिएक्शन किया किससे? fehling solution से, नो चेंज, ब्लू से ब्लू ही रहा ये सोल्यूशन, रेड नहीं हो पाया, पॉजिटिव टेस्ट नहीं मिला हमें। एक तो ये है। दूसरा, अगर आपको कहा जाए distinct between C H three C H O and benzene C H O, Tollens reagent तो इससे भी रिएक्शन करेगा, इससे भी करेगा, जबकि fehling solution बेंजल्डिहाइड से रिएक्शन नहीं करेगा। लेकिन C H three C H O यानी एलिफेटिक एल्डिहाइड, मतलब जो ओपन चेन जिसमें R group C double bond oxygen H के साथ लगा होता है, वो एलिफेटिक होते हैं, ये एरोमेटिक हैं, बेंजीन के साथ सी एच ओ लगा है। एलिफेटिक एल्डिहाइड के साथ ये रिएक्शन देगा fehling solution, ब्लू को कन्वर्ट कर देगा रेड में। तो डिस्टिंक्शन, ये यूनिक डिस्टिंक्शन है जो tollens reagent नहीं दे पाता, ये वो वाला रिएक्शन है।
डन हो गई बात। अब कुछ और क्वेश्चन दे रहा हूं करने के लिए। ये सारा डिस्कशन बड़ा ही इंपॉर्टेंट डिस्कशन है। क्वेश्चन लिख रहा हूं, कुछ ये करके बताओगे। ये मैंने डिस्टिंक्शन लिखे हैं चार, distinct following pairs of compound. Ethanol को एंड एसीटोन डिस्टिंक्ट करने का तरीका क्या है, पूरा प्रोसीजर आपको बताना है। रिएजेंट कौन सा यूज करेंगे और मेथड क्या होगा। अल्कोहल एंड एल्डिहाइड को डिस्टिंक्ट करने में क्या यूज कर सकते हैं या क्या क्या कर सकते हैं, एक से ज्यादा मेथड भी हम बता सकते हैं। सी पार्ट में हम इथेनल एंड प्रोपेनोन को डिस्टिंक्ट कैसे करेंगे, डी में बेंजल्डिहाइड को एंड इथेनल को कैसे डिस्टिंक्ट करेंगे। इन क्वेश्चंस को नोट करके, आंसर्स को नोट करके मुझे बताना है आपको कि इनके आंसर्स क्या आएंगे। थोड़ा तेजी से करो और मुझे बताओ। हमें इस तरीके के क्वेश्चंस दिए होते हैं, कंपाउंड्स के पेयर दिए होंगे, बताना होगा कि डिस्टिंक्शन करो, और डिस्टिंक्शन भी हमें केमिकल डिस्टिंक्शन, ऐसा नहीं आप ये बता दो कि इसके बॉइलिंग पॉइंट ज्यादा है इसके बॉइलिंग पॉइंट कम है, ये डिस्टिंक्शन नहीं चलेगा। जब डिस्टिंक्शन वर्ड लिख दिया तो इट मींस केमिकल डिस्टिंक्शन। अगर मैं fehling solution लेता हूं तो रिएक्शन नहीं होगा fehling solution से, इसका कीटोन का नहीं होगा, और अल्कोहल का भी रिएक्शन नहीं होगा fehling solution से, कोई रिएक्शन नहीं दिया, fehling solution तो बेकार गया। पता कैसे चलेगा जब दोनों ने ही रिएक्शन नहीं दिया, एक को देना चाहिए एक को नहीं देना चाहिए। अब अगर मैं tollens reagent लेता हूं तो भी नहीं चलेगा काम, tollens reagent से अल्कोहल नहीं देते रिएक्शन, कीटोन भी नहीं देते, नो रिएक्शन। लेकिन एक कंपाउंड होता है two four D N P, two four dinitrophenyl hydrazine कोई कलर्ड कंपाउंड नहीं बनाएगा अल्कोहल के साथ, लेकिन ये एल्डिहाइड या कीटोन के साथ बना ले। इसको जब मैं रिएक्शन करूंगा टू फोर डी एन पी से ऑरेंज कलर बनेगा या रेड बनेगा। कंपाउंड, क्रिस्टलाइन कंपाउंड, एक में कलर अपीयर हो गया, एक में कोई चेंज नहीं आया। मींस फर्स्ट का आंसर है टू फोर डीएनपी। फर्स्ट में हम tollens reagent या fehling solution यूज नहीं कर पाएंगे। सेकंड पर आते हैं, अल्कोहल tollens reagent से रिएक्शन नहीं देगा, एल्डिहाइड दे देगा। Tollens reagent yes, Fehling solution से अल्कोहल नहीं देता रिएक्शन, fehling solution से ये रिएक्शन दे देगा, यस। अंतर आ गया, दोनों यूज कर सकते हैं। तीसरा टू फोर डीएनपी रिएक्शन नहीं मिलेगा अल्कोहल का, लेकिन two four DNP test positive देगा। एल्डिहाइड या कीटोन दोनों कलर्ड कंपाउंड बनाते, मींस बी पार्ट में हम तीनों आंसर लिख सकते हैं। fehling solution से भी डिस्टिंक्शन कर सकते हैं, tollens reagent से भी कर सकते हैं, एंड टू फोर डीएनपी से भी कर सकते हैं। सी पार्ट पर आते हैं, कीटोन एंड एल्डिहाइड। जब मैं इसे tollens reagent से रिएक्शन करता हूं, रिएक्शन होगा। tollens reagent से रिएक्शन कीटोन तो नहीं देता है, fehling solution से जब मैं रिएक्शन करूंगा रिएक्शन होगा, एल्डिहाइड तो देते हैं, aldehydes are easily oxidizable, ketone नहीं रिएक्शन देंगे, fehling solution से नहीं देंगे। टू फोर डीएनपी टेस्ट होगा पॉजिटिव, कीटोन में भी टेस्ट पॉजिटिव होगा, टू कॉमा फोर डीएनपी, यहां भी कलर मिलेगा, यहां भी कलर मिलेगा, तो टू फोर डीएनपी तो नहीं यूज कर पाएंगे। हमें पता कैसे चलेगा एक कीटोन है एक एल्डिहाइड? हम यहां सिर्फ दो यूज कर सकते हैं, Tollens reagent and Fehling solution. ये है हमारा आंसर, नॉट टू फोर डीएनपी नहीं।
ये नहीं यूज कर सकते। डी पार्ट पर आते हैं। बेंजल्डिहाइड जब tollens reagent से रिएक्शन करता है तो पॉजिटिव टेस्ट मिलता है। एसिटल्डिहाइड भी tollens reagent से पॉजिटिव टेस्ट देता है। नहीं यूज कर पाएंगे tollens reagent, दोनों में हमें सेम रिजल्ट मिलेगा। अंतर कैसे पता चलेगा? fehling solution की बात की जाए अगर, fehling solution बेंजल्डिहाइड से रिएक्शन नहीं करता है, fehling solution aliphatic aldehyde से रिएक्शन करता है, यही यूज कर सकते। टू फोर डीएनपी इससे भी करेगा क्योंकि इसमें carbon double bond oxygen aldehyde या कीटोन कोई भी करता है रिएक्शन, दोनों से होगा। मींस डी पार्ट का आंसर हमें लिखना होगा Fehling solution not Tollens reagent. Tollens reagent क्योंकि दोनों पॉजिटिव टेस्ट। तो ये अपने आप में बड़ा एक इंपॉर्टेंट डिस्कशन होता है जब हम डिस्टिंक्शन करना चाहते हैं किन्हीं दो गिवन कंपाउंड की, तो बड़े इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होते हैं ये करने। इतना ही करेंगे आज की क्लास में, और क्वेश्चंस मैं बता रहा हूं आपको कौन-कौन से करके आने हैं वो मैं आपको बताऊं।